हेलो फ्रेंड्स, मैं गीता। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी christmas cactus plant में कौन सी खाद डालने से आप लोग ऐसे फूल पा सकेंगे और क्या-क्या खाद होंगे। तो चलिए देखते हैं। ये खाद में सबसे पहले मैं दिखा रही हूँ एप्सम सॉल्ट, थोड़ी सी थोड़ी सी मात्रा में, आधा चम्मच साफ फंगिसाइड, सौ ग्राम की मात्रा में नीम खली ले लें, बड़ी मुट्ठी से एक मुट्ठी जैसी, और दो मुट्ठी जैसी बोन मिल आप लोग ले सकते हैं। ये देखिए मोटे वाले जो दाने होते हैं वही बोन मिल है, पाउडर वाले नहीं है। और वर्मी कंपोस्ट ले और पत्तियों के खाद ले, बस ये सारे को एक साथ मिलाना है, अच्छी तरह से मिलाना है ये खाद को। यही खाना है christmas cactus के लिए। तो सारे खाद को अच्छी तरह से मिला ले। मिलाने के बाद आप साइड में रख दे। उसके बाद पॉट को लेके आए जो christmas cactus लगी होगी आपके पास। तो ऐसे देखिए, अगर आपके पास ऐसे christmas cactus की पॉट है जिसमें बहुत सारी झाड़ी नुमा बन गई है कैक्टस, इसके पत्ते, तो आप थोड़े-थोड़े पत्ते तोड़ दे, तीन इंच दो इंच करके। उसके बाद आप इसके मिट्टी को हटा ले। देखिए ऐसे करके पत्ते तोड़ लेने हैं और ये पत्ते को फेंकना नहीं है, आपको रख देना है। आप इससे और भी प्लांट बना सकते हैं। तो देखिए ऐसे तोड़ ली हूँ मैं, और दोनों में से तोड़ के लेती हूँ, दोनों प्लांट में से। और उसके बाद इसके थोड़ी-थोड़ी मिट्टी निकालनी है, करीब दो इंच मिट्टी निकाल देनी है। तो ये आप बाउल में जो देख रहे हैं, मैं अगले साल पत्ते को तोड़ी थी, उसी को लगा दी थी। तो ऐसे करके आप जो ब्रांच को तोड़े तो फेंके नहीं, इसी में कोई बाउल में लगा दे तो ग्रो हो जाएगी। तो दो इंच करके मिट्टी हटा दे पॉट में से। उसके बाद जो आप खाद बनाए हैं खाना इसके लिए, क्रिसमस प्लांट के लिए, उसमें डाल दे दो मुट्ठी करीब। उस ऊपर से फिर से जो मिट्टी निकाले हैं उसी से ढक दे उसके खाद को, तो अच्छे से पानी जाएगी तो अपना काम करते रहेगी। तो ऐसे करके दो दो मुट्ठी मैं डाल दे रही हूँ। दो इंच करके मैं मिट्टी निकाली हूँ, दो ढाई इंच आप देख के निकाल सकते हैं। निकालने के बाद खाद डाल दे दो मुट्ठी, उसके बाद जो ऊपर वाली मिट्टी थी उसी को डाल दे तो अच्छे से ग्रो होगी। और इसमें जो खाद हम लोग डाले हैं इसी खाद से अच्छे से इसमें कलियाँ आएगी, फूल आएगी। तो इसको करना है नवंबर में, नवंबर महीना में करने से आप लोग जनवरी फरवरी में आप इसके फूल पा सकते हैं। तो नवंबर में ये काम कर ले आप लोग तो अच्छे से फूल खिलेगी। और मैं जो ब्रांचेस तोड़ी थी उसको मैं बाउल में लगा दी हूँ, देखिए तो इसमें भी कली आ जाएगी। तो इसमें सिर्फ मैं जो निकाली हुई मिट्टी थी पॉट में से वही डाली हूँ, क्योंकि नए ब्रांचेस भी लगाई हूँ फिर से इसमें, तो इसलिए मैं खाद नहीं डाली हूँ। तो ये दोनों में डाली हूँ खाद दो दो मुट्ठी करके, फिर ऊपर से वही मिट्टी डाल दी हूँ, फिर पानी डाल दी हूँ। पानी डालने के बाद मैं रख दूँगी और पानी हिसाब से देनी है। आज मैं ज़्यादा डाली हूँ क्योंकि रिपोर्ट की हूँ इसलिए। ये जनवरी महीना के देखिए, जनवरी का लास्ट है। जनवरी का लास्ट में थोड़े थोड़े फूल आए थे, कलियाँ आई है।
और ज़्यादा नहीं है, थोड़ी है। और जो छोटे प्लांट थे, छोटी वाली प्लांट थी, उसमें बहुत ज़्यादा कली है, वो बड़ी नहीं हुई है अभी। तो देखिए पत्ते तोड़ने से जो जो पत्ते तोड़े हैं, तोड़ी हूँ, वहाँ से ही कली निकली है। तो आप लोगों को इसलिए पत्ते को, ब्रांच को तोड़ना ज़रूरी है और ब्रांच फेंकाएगा भी नहीं, दूसरा प्लांट बन जाएगा उससे। तो मैं सबसे पहले एक ही प्लांट लाई थी बड़े को, उससे दो बनाई, दो से मैं अब तीन बनाई हूँ और छोटे छोटे पत्ते रखी हूँ, उसको भी ग्रो करूँगी। देखिए कुछ दिन बाद एक फूल खिल गई है कितनी सुंदर से, और कलियाँ भी है एक दो बड़ी बड़ी हुई है। जो मेन प्लांट था ये बड़ा, उसमें पहले फूल आया है। तो फूल देखिए कितने सुंदर लगते हैं christmas cactus के। और ये जो मैं एक से दूसरा प्लांट बनाई थी इसको, तो इसमें बहुत सारी कलियाँ हैं लेकिन बहुत छोटी है। तो ऐसे करके आप लोग इसका खाद डाल दें नवंबर महीना में, अक्टूबर या नवंबर में डाल दें। और इसको आप थोड़ी अंधेरा जगह जहाँ रहती है वहाँ रख दे प्लांट को, और पानी, बरसात का पानी ना जा सके ऐसी जगह में रखे। तो जैसे आप फूल आने का समय हो इसके अक्टूबर अक्टूबर नवंबर को निकाले, निकालने का बाद इसमें थोड़ी खाना डाले खाद, और उसके बाद आप थोड़ी थोड़ी धूप में रखें तो इसमें कलियाँ आने लगेंगी। और उसके बाद जब फूल ख़त्म हो जाए तो फिर इसको अंधेरा जगह में आप रख सकते हैं, जहाँ पे थोड़ी सी लाइट आती हो, ब्राइट लाइट, सूरज की किरण हल्की सी आती हो, वहाँ पर आप रखें इसको, तो ये अच्छे से ग्रो होगी। इसको धूप ज़्यादा पसंद नहीं है, धूप में ना रखें इसको, और पानी भी ज़्यादा ज़्यादा ना डालें, हिसाब से पानी डालें। पानी इसमें चाहिए लेकिन ओवर वाटरिंग से ये मर जाएगी, तो बरसात का पानी इसमें नहीं लगना चाहिए। बरसात में इसको आप कहीं ऐसी जगह में रख दें जहाँ पे इसमें पानी ना जा सके। आ, बरसात में आप दस दिन बीस दिन बाद भी पानी देंगे तो चलेंगे। तो देखिए इसमें तीन कलियाँ आई है अभी, अभी बहुत सारी छोटी छोटी कलियाँ हैं। तो आप लोग इसको जब फूल ख़त्म हो जाए तो अंधेरा जगह में रख दे जहाँ पे थोड़ी सी रोशनी आती हो। और जब फूल आने का समय हो, ठंडी का सीज़न विंटर में, उसके दो या तीन महीना पहले इसको आप खाना दे दें। दो तीन इंच मिट्टी हटा के धीरे धीरे उसमें मैं जो बताई हूँ वही खाना दे दे। देने का बाद थोड़ी थोड़ी धूप में धूप में रखें या ब्राइट लाइट में भी आप रख सकते हैं। और उससे पहले जब आप इसको नवंबर या अक्टूबर, उससे दो महीना पहले आप इसको बिल्कुल ही अंधेरा जगह में अगर रखते हैं तो इसमें फूल आने के चांसेस ज़्यादा रहती है। तो आप इसको अंधेरा जगह में रख सकते हैं अक्टूबर नवंबर से पहले, जैसे सितंबर अगस्त महीना हो तो दो महीना आप इसको अंधेरा जगह में रख दें। और पानी को वैसे वैसे देख के डालना पड़ेगा ताकि ज़्यादा ओवर वाटरिंग ना हो। और देखिए ये जो मैं बहुत सारे ब्रांचेस तोड़ी थी, ऐसे इसमें लगा के रख दी हूँ, ये भी ग्रो हो जाएगी। तो christmas cactus के प्लांट जो होते हैं, एक प्लांट से आप बहुत सारे प्लांट बना सकते हैं। देखिए ऐसे करके तोड़ने हैं इसके ब्रांचेस, पत्ते जो भी है तोड़ के ऐसे सिर्फ आप नॉर्मल गार्डन साइड में अगर ऐसे ग्रो कर लगा देंगे तो ये चलने लगेगी, इसके रूट आ जाएंगे। तो आप लोग पानी का ध्यान रखें और मैं जो खाद बताई हूँ वो नवंबर या अक्टूबर में आप डाल दें और थोड़ी-थोड़ी धूप में रखें विंटर में। देखिए अभी इसमें मैं पानी डाली हूँ इसलिए इतना गिली है, मैं आज पानी डाली हूँ, अब दो दिन बाद डालूँगी। ऐसे ही इसमें पानी डालना पड़ता है, एक दिन पानी डाले और दो दिन छोड़ दे खाली, उसके बाद दो दिन बाद फिर पानी डाले। और इसको खाना दे दे नवंबर दिसंबर में, अक्टूबर से भी दे सकते हैं। तो इसमें अच्छे से कलियाँ आएगी, फूल आएगी। तो फ्रेंड्स वीडियो अगर पसंद आए तो आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे। प्लीज़ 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 फ्रेंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और ये नई प्लांट है, सफ़ेद वाली है, ये हल्के पिंक में है। और ये जो मेरे प्लांट है ये थोड़े पुराने हैं, गंदे हैं, तो साफ़ कर लूँ।